फटाफट से जवाब दीजिएगा, नए क्वेश्चन मिलेंगे सारे ही, देखिएगा, लेकिन कॉन्सेप्ट पे आधारित हैं, प्रीवियस ईयर पे आधारित हैं, है ना। थोड़ा सा आपकी ब्रेन सेल्स यूज होंगी तो ध्यान से पढ़ करके सही तरीके से तब जवाब देना। Pair of twin siblings was fighting over who is more intelligent, यानी दो जुड़वा भाई बहन हैं और ये आपस में लड़ रहे हैं कि तू ज्यादा इंटेलिजेंट है कि मैं ज्यादा इंटेलिजेंट हूं, है ना। तो their mother walks in to put a halt to their fight and inquires about the situation. उनकी माताजी बीच में आती हैं, जैसा कि होता ही है भाई बहन के झगड़ों में, और वो कहती हैं कि रुको जरा, सब्र करो, है ना। और वो सिचुएशन के बारे में जानना चाहती हैं, पता करती हैं कि लड़ाई हो किस बात पर रही, मुद्दा क्या है। She calmly expressed her opinion saying girls mature faster than boys. Was she right? माताजी कहती हैं कि लड़कियां जो हैं वो लड़कों की तुलना में जल्दी परिपक्व होती हैं, शीघ्रता से परिपक्व होती हैं, लगभग दो साल का अंतर रहता है, girls mature faster than boys. तो लड़कियों में जो परिपक्वता है ओवरऑल वो पहले आ जाएगी लड़कों के मुकाबले। क्या ये बात सही है या नहीं है? लड़ाई को भूल जाइए, हाँ ये बात एकदम सही मानेंगे। क्या ये बात सही है? यस या फिर नो। तो ओनली वन सही है, ओनली टू सही है, नीदर वन नॉर टू, या फिर डिपेंड करेगा कौन सा बच्चा इंटेलिजेंट है। ये बेकार की बात है। यहाँ पे पूछा जा रहा है मदर ने जो ये स्टेटमेंट दिया है कि girls mature faster than boys, क्या ये सही है? बिल्कुल सही है, यस। तो only one is true, only two कैसे हो जाएगा? वो तो गल, गलत हो जाएगा। तो केवल वन है ना, गलत हो जाएगा, केवल वन यही सही है कि हाँ girls mature faster than boys, ये बात एकदम फैक्ट है। लगभग दो साल पहले लड़कियां मेच्योर हो जाती हैं लड़कों से। और प्यूबर्टी में भी वही सीन है कि अगर लड़कों में वो प्यूबर्टी जो है बेसिकली बारह साल में हिट हो रही है तो लड़कियों में दस साल में हो जाएगी। जस्ट एक एग्जांपल है, अलग अलग राइटर के हिसाब से अलग अलग होगी। ठीक, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा और समझिएगा। ये क्या कहता है भाई question number three. A mother of an immature 22-year-old girl desperately wanted her daughter to gain some level of maturity and so she set her up with a training process. Training process has dash impact on maturity. यानी एक 22 वर्षीय अपरिपक्व लड़की की मां चाहती थी कि उसकी उन, उनकी बेटी कुछ स्तर की परिपक्वता प्राप्त कर ले, इसलिए उसने एक ट्रेनिंग यानी प्रशिक्षण प्रक्रिया में शामिल कराया बच्ची को। ट्रेनिंग प्रक्रिया का डैश यानी ट्रेनिंग प्रक्रिया का डैश पर परिपक्वता पर क्या प्रभाव पड़ता है, ये थोड़ा सा हिंदी में सेंटेंस स्ट्रक्चर में गड़बड़ है। कुल मिलाकर के बात ये पूछी है कि जो मैच्योरिटी है, जिसको हम कहते हैं हाईली रिलेटेड है हेरिडिटी से, क्या इस पे ट्रेनिंग का प्रभाव पड़ता है? तो प्रभाव पॉजिटिव भी पड़ सकता है, नेगेटिव भी पड़ सकता है, और बहुत बार तो पड़ता ही नहीं है, है ना। तो डिपेंड करता है मेथड पे, किस सिचुएशन में ट्रेनिंग दी जा रही है, किस तरह की ट्रेनिंग है, बहुत सारी चीजें। अदरवाइज जनरली परिपक्वता पे यानी मैच्योरिटी पे बहुत ज्यादा प्रभाव ट्रेनिंग का नहीं पड़ता, लेकिन पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों तरफ जा सकता है। ठीक, तो ह्यूज इंपैक्ट होगा ट्रेनिंग का। भाई अगर बच्चे का दिमाग ही ठीक से विकसित नहीं हुआ, कितनी भी ट्रेनिंग कराते रहो आप, कैसे होगा? लिटिल इंपैक्ट पड़ेगा, नो इंपैक्ट, और ऊपर से 22 साल की हो चुकी है तो जितनी मैच्योरिटी गेन करनी होगी हो गई होगी। तो ये तो क्वेश्चन ही बेकार हो जाएगी, ये बात ही बेकार हो जाएगी कि ये कहें कि अब तो बहुत ज्यादा कोई प्रभाव पड़ जाएगा ट्रेनिंग का मैच्योरिटी पे। मैच्योरिटी हाईली रिलेटेड है हेरिडिटी से, तो ऐसा नहीं है कि बहुत हड्डियों में जान आ जाएगी अचानक से, है ना। या फिर जो दिमाग का विकास है वो अचानक से बढ़ जाएगा क्योंकि आप ट्रेनिंग दे रहे हैं, तो नो इंपैक्ट, क्योंकि एक तो मेच्योरिटी जितनी अचीव होनी होगी वो हो चुकी है 22 साल की उम्र तक, मतलब एडोलेसेंस के एंड तक आते आते ही सारा कुछ जो है डेवलपमेंट आपका लगभग कंप्लीट ही है। तो ये एक बात हुई, कुछ चीजें हैं जो लेकिन वो आपके सिलेबस में नहीं है। Third option is the right answer, कोई प्रभाव एज सच नहीं पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर 4 देखिएगा और जवाब दीजिएगा। क्या कहता है क्वेश्चन नंबर 4, development is the process of changes that are, यानी विकास एक प्रक्रिया है जिसमें परिवर्तन होते हैं। किस तरह के परिवर्तन? रिवर्सिबल यानी प्रतिवर्ती, यानी आज आप 18 साल के हैं, कल आप 12 के हो जाएंगे क्या? नहीं हो पाएंगे। तो ये प्रतिवर्ती तो नहीं होते हैं, रिवर्स गियर नहीं लगता डेवलपमेंट की प्रक्रिया में। रैंडम चेंजेस, कोई भी रात को सोए और सुबह उठे तो 1.5 फीट के सोए थे और 4 फीट के हो गए, नहीं होता ना। रैंडम कुछ भी, दांत निकल आया एक कहीं से भी, हाथ टेढ़ा मेढ़ा कुछ भी हो रहा है, रैंडम चेंजेस नहीं होते डेवलपमेंट में, ये बात कहना गलत होगा। रिवर्सिबल चेंजेस भी नहीं होते। रिवर्सिबल मतलब ऐसा नहीं होगा आज आप एक वयस्क हैं और कल बच्चे बन जाएंगे, हरकतें कर लीजिए लेकिन बन नहीं पाएंगे, ठीक। ऑर्डरली की अगर हम बात कर लें, यानी सीक्वेंस में होता है कि पहले आप इन्फेंसी में होते हैं, फिर आप चाइल्डहुड में जाते हैं, उसमें भी अर्ली और लेटर चाइल्डहुड आएगा, फिर आप एडोलेसेंस के प्रोसेस में जाएंगे, फिर जाकर के आप अडल्ट बनेंगे, फिर आप ओल्ड एज में जाएंगे। ये एक सीक्वेंस है, एक ऑर्डर है। बच्चा पहले बैठना सीखेगा, फिर खड़े होना सीखेगा, फिर चलना सीखेगा, फिर दौड़ना सीखेगा। उल्टा थोड़ी होता है कि पहले दौड़ना सीख लिया, बैठना बाद में सीखेगा या खड़े होना बाद में सीखेगा। तो एक क्रम है, विकास एक क्रमिक प्रक्रिया में होता है, व्यवस्थित ढंग से। प्रोग्रेसिव है यानी प्रगतिशील है, बेहतरी के लिए आगे बढ़ते रहते हैं हम विकास की प्रक्रिया में। बात सही है। तो थर्ड और फोर्थ तो सही है। हमसे पूछा क्या है, सही पूछा है ना, development is the process of changes that are orderly in nature and progressive in nature. Random और रिवर्सिबल नहीं होते, तो सेकंड और थर्ड तो सही नहीं होगा, थर्ड और फोर्थ सही हो जाएगा, है ना, थर्ड और फोर्थ सही हो जाएगा यहाँ पे। Second option is the right answer. आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर 5 देखिएगा, ध्यान से जवाब दीजिएगा, इसमें गड़बड़ होने की संभावना ज्यादा है, इससे थोड़ा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। ये डायरेक्ट तो जो है साइकोलॉजिस्ट के नाम या डेवलपमेंटल साइकोलॉजिस्ट के नाम आपसे ऐसे पूछता नहीं है कि किसने क्या डेफिनेशन दी है, बट ये क्वेश्चन इसीलिए डाला गया है कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो कि डेवलपमेंट को कैसे अलग अलग लोग अलग अलग तरह से देखते हैं। देखिए मैच द फॉलोइंग, निम्नलिखित का मिलान करें, ठीक। बर्क, लॉरा बर्क नाम की एक राइटर हैं, इनकी एक बहुत फेमस बुक है, बहुत अच्छी किताब है। आ, इन्होंने डेवलपमेंट के बारे में क्या कहा है, एक तो आपको ये पता करना है, ठीक। जेम्स ड्रेवर हैं, वो उन्होंने क्या कहा है। Crow and Crow husband and wife हैं, ये क्या कहते हैं, फटाफट से बताइए, कोशिश कीजिए। देखिए बर्क कहती हैं simple, development is from prenatal to maturity, यानी विकास जो है वो वूम्ब से शुरू हो जाता है। प्रीनेटल बोले तो गर्भावस्था, conception period, prenatal period, pregnancy period, जो आपका मन करे इसको आप कह सकते हैं, है ना। इसको आ, आपका गैस्ट्रिक या कुछ तो ड्राइवर बुलाते हैं, वो वर्ड मेरे को एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा। तो प्रीनेटल की अगर हम बात कर रहे हैं, प्रीनेटल टू मैच्योरिटी, यानी बर्ग के अनुसार जो चाइल्ड डेवलपमेंट है वो गर्भावस्था से लेकर के जब तक आप मैच्योरिटी अटेन कर रहे हैं, एडोलेसेंस तक पहुंच जा रहे हैं, तब तक है। इतनी ही कहानी आप पढ़ते हैं। ह्यूमन डेवलपमेंट पूरा बुढ़ापे तक होगा, चाइल्ड डेवलपमेंट जब तक चाइल्ड है बच्चा, तो एडोलेसेंस के बाद चाइल्ड तो रहता नहीं है बच्चा, 18 साल के बाद तो फिर वो वयस्क हो गया ना, तो वो ह्यूमन डेवलपमेंट में चला जाएगा। 18 साल तक अगर हम कहें तो चाइल्ड डेवलपमेंट के दायरे में है। तो development is from pre natal to maturity, ये बात तो निश्चित है। तो वन का ए नहीं होगा, वन का बी ही होगा। वन का बी कहाँ कहाँ है भाई? वन का बी है या तो सेकंड में या तो फोर्थ में। ठीक, आते हैं नेक्स्ट जेम्स ड्रेवर पे या क्रो एंड क्रो पे। अब ऑप्शन ही दो बचे हैं हमारे पास कि <clears throat> जेम्स ड्रेवर क्या कह रहे हैं हमें क्या पता। क्रो एंड क्रो कहते हैं कि development is from pregnancy to early stages of adolescence. हाँ बात सही है। जेम्स ड्रेवर कह रहे हैं यहाँ पर development is from birth to maturity. ठीक है, उल्टा तो नहीं चले गए हम, थर्ड का ए, हाँ ठीक है, तो सेकंड के साथ जाएंगे, सिंपल बात। तो यहाँ पे वो चाइल्ड डेवलपमेंट और ह्यूमन डेवलपमेंट में अंतर वाला पॉइंट क्लियर करना था, वो इस क्वेश्चन के माध्यम से हो गया। तो थोड़ा सा आपका एक्स्ट्रा दिमाग लग जाता है, इस तरह का क्वेश्चन कराने का पर्पज यही था। अदरवाइज आपसे पूछेगा नहीं कि जेम्स ने क्या, ड्रेवर ने क्या कहा है, क्रो एंड क्रो ने क्या कहा है, CTET में उस तरह के क्वेश्चन नहीं आते। बट चाइल्ड डेवलपमेंट और ह्यूमन डेवलपमेंट में अंतर आपको पता लग जाए और थोड़ा सा आप नया क्वेश्चन देख के एक्स्ट्रा दिमाग चलाएं, इसलिए आपके सामने एक क्वेश्चन लाया गया था। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिएगा, एडोलेसेंस यानी बारह से अट्ठारह वर्ष का टाइम पीरियड है। डब्ल्यू एच ओ की माने यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की माने तो दस से उन्नीस वर्ष है। ठीक, प्यूबर्टी और टीनेज इसी को कह रहे हैं हम। Adolescence is the period of dash as stated by Erikson. Erikson के अनुसार किशोरावस्था वह अवधि है जहां पर क्या, बताइए। पहला ऑप्शन है जुवेनाइल डेलिक्वेंसी के मामले सामने आते हैं, यानी किशोर अपराध या बाल आपराधिक जो प्रवृत्तियां हैं, चोरी करना, बहुत ज्यादा गुस्सा, मारपीट कर देना किसी के साथ, मतलब इस तरह की प्रवृत्तियां जो आपराधिक क्षेत्र में आती हैं, बट बच्चा क्योंकि अठारह साल से कम का है, एडोलेसेंट है, तो जुवेनाइल डेलिक्वेंट डेलिक्वेंट कहते हैं ऐसे बच्चों को। तो एरिक्सन ने कहा है कि जुवेनाइल डेलिक्वेंसी नहीं। ट्रांजिशनल एज, हाँ ये बात सही है वैसे अगर देखा जाए कि ये किशोर अपराध के मामले यहीं बारह से अट्ठारह के बीच में ही आते हैं। ट्रांजिशनल एज यानी परिवर्तन का काल भी हम इसी को कह रहे हैं कि बच्चा जो है एक चाइल्ड से अडल्ट के ट्रांजिशन में है, परिवर्तन काल में है। इसको थ्रेशोल्ड पीरियड भी कह देते हैं, यानी चौखट है बचपन से वयस्कता में जाने के लिए, क्योंकि इस तरफ क्या है आपका ब्रिज पीरियड भी कह देते हैं इसको। तो बात तो सही है, स्प्रिंग सीजन भी है ये अपने आप में, वसंत ऋतु जिसको कहेंगे। लेकिन आइडेंटिटी क्राइसिस, पहचान का संकट की बात आपके एरिक्सन ने की है। ये जो टर्म है ये कॉइन किया है एरिक एरिक्सन ने। आइडेंटिटी क्राइसिस में हूं कौन, मुझे आगे करना क्या है, ये सारे सवाल जो है, आइडेंटिटी का क्राइसिस है, मैं बच्चा हूं कि बड़ा हूं, ये सारे क्राइसिस एडोलेसेंस में ही होते हैं एरिक्सन के अकॉर्डिंग। तो आइडेंटिटी क्राइसिस जो वर्ड दिया है वो एरिक्सन ने ही दिया है। इस बार एरिक्सन से क्वेश्चन आया हुआ है। एक और चीज ध्यान में रखिएगा, एरिक्सन जो बात करते हैं वो कह रहे हैं कि आपका सेल्फ, सोसाइटी, मन, इन सब के डेवलपमेंट की, यानी साइको सोशल डेवलपमेंट है इनकी थियोरी का नाम। इस बार क्वेश्चन पूछा हुआ है साइको सोशल डेवलपमेंट पे, तो साइको सोशल डेवलपमेंट की बात इन्होंने की है। साइको सेक्सुअल डेवलपमेंट की बात सिगमंड फ्रॉइड करते हैं। साइको सोशल यानी मनोसामाजिक।
मनोसामाजिक विकास का सिद्धांत दिया है। आठ स्टेजेस हैं इनकी, एट स्टेजेस में पूरे जीवन को लाइफ स्पैन थियरी भी कहते हैं, बांट दिया है। ठीक, एरिक एरिक्सन नाम है इनका। ठीक, एरिक्सन ने यानी आपका मन यानी आपकी पर्सनैलिटी जो है समाज के साथ इंटरेक्ट करके एक तरह से विकसित होती है। हर एक स्टेज पे कुछ चैलेंजेस हैं जिसकी इन्होंने बात की है। तो ये एक बात हो गई। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा और बताइएगा कि क्या सही जवाब इसका होना चाहिए। थोड़ा सा लेंदी है बट पढ़ करके जवाब देंगे। देखिएगा क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है Rohan stole a toy car. Rohan ने एक जो छोटी खिलौनों वाली गाड़ी नहीं होती वो चोरी कर ली है फ्रॉम his friend's house, अपने फ्रेंड के हाउस से एक कार वो उठा करके ले आया, बच्चा है Rohan, and brought it home, अपने घर ले आया। Upon knowing his mom calmly handled the situation and said to him, बेटा भगवान जी is watching and he is he punishes those who lie and steal. Next day, Rohan himself returned the car to his friend and apologized from his uh, heart. Rohan in, Rohan is in which stage of development? Rohan अपने दोस्त के घर से गाड़ी उठा लाया था, यानी चोरी कर ली थी उसने और अपने घर पे ले आया था। माँ ने उसकी देखा और इस चीज को बहुत ही पेशेंटली, बहुत ही धैर्य के साथ हैंडल किया और कहा कि बेटा भगवान जी देख रहे हैं और जो भी व्यक्ति झूठ बोलता है या चोरी करता है उसको पाप मिलता है, पनिशमेंट मिलती है, दंड मिलता है। ठीक, तो अब रोहन अगले दिन गया वापस और उसने अपने दोस्त से माफी मांगी बिल्कुल अपने दिल से, और रोहन ने उसकी कार, उसकी पेंसिल, उसकी इरेजर, ऐसा करते हैं बचपन में बच्चे, तो वापस दे दी। ठीक है ना। Next day Rohan himself return, next day Rohan ने कार लौटा दी, माफी मांग ली, अब वो आगे से ऐसे काम नहीं करेगा। तो Rohan is in which stage of development? Rohan विकास के किस अवस्था में है, किस चरण में है? कोई कह रहा है मैंने खुद किया था ऐसा, सबने बचपन में कभी ना कभी कुछ ना कुछ इस तरह का किया ही है या किसी को करते हुए देखा है, तो माँ बाप के ज्ञान को सुनकर के फिर नहीं किया है ऐसा कुछ। इन्फेंसी यानी जन्म से दो वर्ष की अवस्था में है, दो से छह वर्ष की अवस्था में है, छह से बारह वर्ष की अवस्था में है, या फिर बारह से अट्ठारह वर्ष की अवस्था में है। बताइएगा। इमानेंट जस्टिस की बात हो रही है कहीं ना कहीं यहाँ, अगर आप देखोगे इमानेंट जस्टिस की बात हो रही है, यानी भगवान है कोई जो दंड देता है, है ना, ये इमानेंट जस्टिस कहलाता है। अगर आप मॉरलिटी में भी जाएंगे, इसमें हम लेटर चाइल्डहुड के साथ जाएंगे, जाने को अर्ली चाइल्डहुड के साथ जाया जा सकता है, बट अगर उस थियरी के हिसाब से जाएं तो हम यहाँ उत्तर बाल्यावस्था में जाएंगे कि छह वर्ष के आसपास कहीं बच्चे की उम्र रही होगी, तो हम थर्ड के साथ जाएंगे यहाँ पे। ठीक, बहुत संभावना है कि बी भी मान ले आपका एग्जामिनर आंसर, बट हम यहाँ लेटर चाइल्डहुड के जाएंगे के साथ जाएंगे इमानेंट जस्टिस को ध्यान में रखते हुए कि एक सर्वव्यापी न्याय होता है, अगर आप गलत करोगे तो आपको वो भुगतना पड़ेगा टाइप्स, ये बातें लेटर चाइल्डहुड में आती हैं, इमानेंट जस्टिस कहते हैं इसको। ठीक है ना, छह वर्ष के अराउंड। और अगर आप मॉरलिटी में भी जाएंगे कोहलबर्ग की, तो वो जो बच्चा है कि दस साल तक का जो बच्चा है जिसमें वो बात करता है, गॉड की बात हो रही है ना यहाँ, ऐसा नहीं हो रहा पनिशमेंट एंड ओबीडियंस के पनिशमेंट मिलेगा तो वो गॉड के केस में चले जा रहे हैं।
चलिए तो लेटर चाइल्डहुड के साथ ही जाएंगे हम यहाँ। क्वेश्चन नंबर एट देखिएगा, क्वेश्चन नंबर एट, क्योंकि वो ज्यादा सेंसिबल है। क्वेश्चन नंबर एट, अब नया क्वेश्चन है, इसका जवाब तो है नहीं कुछ। Question number eight, two best friends Shivani and Himanshi had their daughter almost simultaneously. ये मेरी डॉटर कब हो गई पता नहीं लगा, बट ठीक है, हमारी टीम क्वेश्चन बना देती है खतरनाक। देखो एक बार, two best friends Shivani and Himanshi had their daughter almost simultaneously. दो दोस्त हैं शिवानी और हिमांशी, लगभग एक ही समय में अपनी बेटियों को जन्म दिया। Shivani's daughter was developing her head first, then her neck, then her legs, whereas Himanshi's daughter developed her spinal cord first, then her shoulders, then her arms, then her fingers, then her hands. Which of the following options is correct? अब आपको यहाँ पे विकास की दिशा की बात हो रही है, फटाफट से बताएंगे और फिर आगे बढ़ेंगे। देखिएगा, दो दोस्त हैं शिवानी और हिमांशी, इनकी दो बच्चियां हैं। शिवानी की जो बेटी है वो पहले उसका सर विकसित हो रहा है, यानी हेड, फिर गर्दन, यानी हेड गर्दन, ठीक, फिर पैरों की ओर विकास की दिशा जा रही है, यानी सर से पैर की ओर, हेड टू टो, लॉन्गिट्यूडनल, लंबवत जिसको हम कहते हैं, स्ट्रेट लाइन है एक तरह की, एक सेंस में। तो ये लंबवत क्या कहलाता है? सेफेल, यानी हेड टू टो, सेफेलोकॉडल, खोपड़ी, हेड टू टो। पहले बच्चा अपना सर संभालना सीख रहा है, फिर गर्दन, फिर बाकी के एस्पेक्ट्स आपके वो पैरों पे जो है विकास आ रहा है, धड़ जिसको हम कह रहे हैं। तो ये हेड टू टो जो है सेफेलोकॉडल होता है। ये बात हमें विकास की दो दिशाएं हैं, यानी प्रिंसिपल ऑफ डायरेक्शन में आता है, ये विकास के सिद्धांत है, उनमें से प्रिंसिपल ऑफ डायरेक्शन एक सिद्धांत है। हर बार एक क्वेश्चन आता ही है इस पे, प्रिंसिपल ऑफ डायरेक्शन यानी विकास की दिशा का सिद्धांत। अब ये डायरेक्शन होती है दो प्रकार की, एक है आपकी सेफेलोकॉडल, सेफेलोकॉडल यानी सिरोध पदोन्मुखी कह देते हैं हिंदी में, सर से पैर की ओर जाता है विकास यहाँ। और दूसरा है प्रॉक्सिमो डिस्टल, समीपस्थ दूरस्थ विकास कहते हैं इसको, प्रॉक्सिमो डिस्टल, ठीक है। अब ये जो शिवानी की बच्ची के बारे में बात हो रही है, तो वो पहले अपना सर संभालना सीख रही है, फिर गर्दन, फिर पैरों की तरफ जा रहा है विकास, यानी हेड टू टो, खोपड़ी से पैर के अंगूठे की तरफ या नीचे की तरफ, लॉन्गिट्यूडनल भी कह देते हैं इसको, लंबवत कह देते हैं, ठीक है, लॉन्गिट्यूडनल, लंबवत, ठीक है, ठीक, हेड टू टो, सर से पैर की ओर, हेड टू टो, ठीक, बात सही है नहीं? तो सेफेलोकॉडल सिरोध पदोन्मुखी, पहले सर पे कंट्रोल, बाकी गर्दन पे और फिर नीचे की तरफ, सिरोध पदोन्मुखी, पद, सर से पद की तरफ, बेसिकली खोपड़ी से पैरों की तरफ, बात सही है। फिर आते हैं प्रॉक्सिमोडिस्टल पे, यानी समीपस्थ दूरस्थ विकास, समीपस्थ दूरस्थ, हिंदी में इनके कई नाम मिल जाएंगे, इंग्लिश में याद रख लेना, आसानी रहेगी। समीपस्थ दूरस्थ विकास होता है समीप से दूर की ओर, नियर टू फार बोलते हैं। नियर किसके? सेंटर के, बॉडी के, सेंटर टू एक्सट्रीमिटीज, ठीक है ना। अगर हम बात करें यहां पर तो सर से पैर, near to far, near to far, disturbance हो रहा है, नियर टू फार यानी समीप से दूर की ओर। समीप क्या है? सेंटर है बॉडी का, ठीक है। आपकी स्पाइनल कॉर्ड, आपका हार्ट यानी आपकी रीढ़ की हड्डी सेंटर में बॉडी के, आपका हार्ट ये डेवलप पहले हो रहा है और फिर बाद में जाकर के आपका कंधों पे कंट्रोल, फिर आपकी बाहों पे, आर्म्स पे कंट्रोल, फिर हैंड्स पे कंट्रोल, फिर उंगलियों पे कंट्रोल यानी फिंगर्स पे कंट्रोल। तो ये नियर टू फार है, यानी सेंटर से पेरीफेरी है, बॉडी के केंद्र से बाहर की ओर, सेंटर टू पेरीफेरी, सीमाओं की ओर, केंद्र से सीमाओं की ओर, ठीक। इसको जनरल टू स्पेसिफिक भी बोल देते हैं, ग्रॉस टू फाइन मोटर की तरफ भी कह सकते हो आप, कि पहले बड़ी मांसपेशियां और फिर फाइन की तरफ, उंगलियों की मांसपेशियों पे बाद में कंट्रोल जा रहा है, पहले कंधों पे जा रहा है, फिर आपकी भुजाओं पे। बात सही है। तो यहाँ पे शिवानी की डॉटर की बात तो इतनी हो गई क्योंकि पहले खोपड़ी डेवलप हो रही है यानी सर, और फिर लेग्स की तरफ, तो ये सेफेलोकॉडल है शिवानी के केस में। तो शिवानी की जो डॉटर की डायरेक्शन है वो सेफेलोकॉडल है, हाँ यहाँ पे दिख रहा है। फिर आते हैं हिमांशी की डॉटर पे। Himanshi's daughter developed her spinal cord first, then her shoulders, then her arms, then her fingers. तो फिर पहले जो है स्पाइनल कॉर्ड यानी रीढ़ की हड्डी या हार्ट सेंटर में है जो बॉडी के, फिर आपके शोल्डर्स, फिर आपके आर्म्स और फिर हैंड्स और फिंगर्स। तो ये प्रॉक्सिमोडिस्टल है। तो Himanshi's daughter is developing in the proximodistal direction, बात सही है, ठीक। ये क्वेश्चन है समझाने के लिए बेसिकली, क्योंकि अगर इसमें जाएंगे तो ऐसा नहीं है कि बहुत अलग अलग दिशा फिर कॉम्प्लेक्स हो जाएगी, लेकिन ये बात यहाँ सही है, फिर भी पढ़ लेते हैं। दोनों जो है सेम रेट पे हो रही है, नहीं दोनों अलग दिशा की बात हो रही है। Shivani's daughter is developing in the proximodistal, उल्टा बता दिया, नन ऑफ the above सही नहीं होगा, second option is the right answer over here. आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर नाइन देखिएगा और जवाब दीजिएगा। क्या कहता है भाई क्वेश्चन नंबर नाइन? ये कहता है which of the following view point regarding the development of children is recognised by most psychologist, यानी निम्नलिखित में से कौन सा दृष्टिकोण बाल विकास के संबंध में अधिकांश मनोवैज्ञानिकों द्वारा मान्यता प्राप्त है, ज्यादातर मनोवैज्ञानिक किस दृष्टिकोण को मानते हैं। देखिए कुछ डिबेट हैं साइकोलॉजी में या डेवलपमेंटल साइकोलॉजी में, अगर मैं कहूं विकासात्मक मनोविज्ञान में, जहां विकास की चर्चा होती है, है ना, तो कुछ डिबेट्स हैं जिनमें, अच्छा ये रुक गई है वीडियो, जिनमें जो है एक डिबेट है अर्ली वर्सेस लेटर डेवलपमेंट की, कॉन्टिन्यूअस वर्सेस डिसकॉन्टिन्यूअस डेवलपमेंट की। कुछ लोग मानते हैं विकास सतत है, कुछ लोग मानते हैं विकास जो है असतत या डिसकॉन्टिन्यूअस है, जैसे पियाजे डिसकॉन्टिन्यूअस मानेंगे, वहीं वाइगोत्स्की जो है वो कॉन्टिन्यूअस यानी सतत मानेंगे कि विकास तो निरंतर चलता है। उसी तरह से दूसरी डिबेट है कि अर्ली डेवलपमेंट यानी जो शुरुआत के साल हैं बच्चे के जीवन के वो ज्यादा महत्वपूर्ण है बाद के विकास से। कुछ लोग हैं जो कहेंगे नहीं बाद वाला ज्यादा महत्वपूर्ण है या पूरा जीवन ही महत्वपूर्ण है। तो ये डिबेट्स हैं कुछ मनोविज्ञान की, ठीक। तो फटाफट से समझना, देखना है कौन सा व्यू पॉइंट है जो ज्यादातर मनोवैज्ञानिक मानते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है development in later years is more critical than development in early years, यानी बाद के वर्षों में जो विकास है वो प्रारंभिक वर्षों की तुलना में अधिक महत्वपूर्ण होता है। ये बात कहना सही नहीं होगा क्योंकि ज्यादातर मनोवैज्ञानिक ये मानते हैं कि जो शुरुआत का विकास है वो आपका बॉर्नवीटा वाला एड याद कर लीजिए कि बच्चे के दिमाग का विकास लगभग, बच्चे के दिमाग का लगभग नब्बे प्रतिशत विकास शुरुआत के जीवन के पांच साल में हो जाता है। तो वो तो एक दिमाग के विकास की बात है, बात है, बट ओवरऑल अगर हम डेवलपमेंट की बात करें तो शुरुआती साल जो है आपके जीवन के दस बारह साल वो बेहद महत्वपूर्ण है, क्रिटिकल है, ज्यादा क्रिटिकल है बाद के जीवन से। तो ये ज्यादातर मनोवैज्ञानिक इस बात पर सहमत होते हैं कि शुरुआती साल ज्यादा महत्वपूर्ण है बाद वाले सालों से। तो ये बात कहना यहाँ पे गलत होगा कि ज्यादातर मनोवैज्ञानिक ये मानेंगे कि बाद वाले साल ज्यादा महत्वपूर्ण है, उल्टा है। Development in early years is more critical than development in later years, ये हम बिल्कुल डिस्कस करते हैं कि प्रारंभिक वर्षों में जो विकास है वो बाद के वर्षों की तुलना में अधिक महत्वपूर्ण है, कि जो बचपन का प्रभाव है वो जीवन पर्यंत रहता है व्यक्ति पे। तो सेकेंड ऑप्शन यहाँ ज्यादा बेहतर है, फिर भी हम बाकी के दो ऑप्शन चेक करेंगे। Development in either year is critical, यानी किसी भी साल में जो है विकास क्रिटिकल ही होता है, बट ये दो बहस हैं और ज्यादातर मनोवैज्ञानिक शुरुआती सालों के पक्ष में हैं। फोर्थ ऑप्शन है development is the summation of heredity and environment, यानी विकास आनुवंशिकता और पर्यावरण का योग है। देखिए ये समेशन नहीं है, कोई एडिशन नहीं है, प्रोडक्ट होता तो हम मान जाते, गुणनफल तो आप कह सकते हैं, लेकिन एडिशन सब्ट्रैक्शन डिवीजन ये नहीं कह सकते, एडिटिव नहीं होता विकास। ठीक है बात, कोई दिक्कत परेशानी दर्द समस्या इस बात को लेकर के अगर आपको हो रहा हो तो आप बता सकते हैं। Second option is the right answer. आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, बताइएगा क्या कहता है question number ten. A ten year old boy is different in sorry a ten year old a ten year old boy is different in rich household than in poor household because childhood is dash concept. मतलब दस साल का बच्चा अमीर परिवार में और गरीब परिवार में अलग-अलग हो सकता है क्योंकि बचपन एक डैश अवधारणा है। मतलब आर्थिक स्थिति जिसको हम कहते हैं इकोनॉमिक स्टेटस जो है वो डेवलपमेंट को प्रभावित करता है, ये पूछा है क्या करता है या नहीं करता है, बिल्कुल करता है, है ना। और जो बचपन की अवधारणा है ये सोशियो कल्चरल कॉन्सेप्ट है एक तरह से। तो यहाँ पे बात हो रही है कल्चरल यानी सिर्फ सांस्कृतिक अवधारणा है, तो संस्कृति तो सेम हो सकती है भारत में भी होकर के, एक स्टेट में होकर के भी, एक शहर में होकर भी। दस साल का बच्चा, मान लीजिए दो ट्विन बच्चे हैं, ट्विंस हैं बेसिकली जुड़वा बच्चे हैं, और एक अमीर परिवार में बड़ा होता है और एक गरीब परिवार में, तो बचपन डिफरेंट होगा। हो सकता है वो दस साल का बच्चा जो एक गरीब परिवार में बड़ा हो रहा है या स्थिति वैसी है जो आप रोड पे कई बार बच्चों को देखते हैं जो बलून बेच रहा है, तो वो गुब्बारे बेचने वाला बच्चा हो सकता है बहुत हद तक जल्दी बड़ा होता हुआ आपको नजर आए उस बच्चे के मुकाबले जो जिसको दूध का ग्लास भी पांचवी क्लास में भी हाथ में ही मिल रहा है और दसवीं क्लास तक भी मिल रहा है, बजाय कि उस बच्चे के जो सुबह निकलता है जिसके पैर में चप्पल नहीं है। तो बचपन कई बार सोशियो कल्चरल कंस्ट्रक्ट के रूप में देखा जाता है। जो कॉन्टेम्प्रेरी थियरिस्ट हैं वो कहते हैं कि बचपन अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग हो सकता है, है ना। तो ये सोशियो कल्चरल कॉन्सेप्ट के रूप में इसको देखते हैं हम। सामाजिक सांस्कृतिक अवधारणा है, जिस समाज और जिस संस्कृति में रह रहे हैं बचपन की परिभाषा बदल जाती है। समझ पा रहे हो? स्टेजेस जो है कि विकास इस तरह से होगा वो एक अलग कहानी है, बट बचपन यानी चाइल्डहुड एज अ कॉन्सेप्ट एक सोशियो कल्चरल कॉन्सेप्ट है एक तरह से देखें तो। तो ये बात एकदम सही है। डिफरेंट फॉर डिफरेंट पीपल, नहीं ये यहाँ पे कहना गलत होगा, ब्रॉड है नहीं, ये इस तरह का क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। टेंथ का थर्ड। अब है आपका इलेवेंथ क्वेश्चन, थोड़ा सा लेंदी है बट पढ़ करके जवाब देंगे तो आंसर निकल जाएगा अगर आपने डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट ठीक से पढ़ा है तो। देखिएगा।
क्वेश्चन नंबर 11 है, ये कहता है कि a test was taken on nature of development for students of DElEd, which of the following student was not prepared for the test. यानी एक टेस्ट बनाया गया कि विकास की प्रकृति, यानी डीएलएड में जब आप डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन करते हैं तो विकास की प्रकृति यानी विकास चैप्टर पढ़ते हैं आप, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, तो विकास जो वृद्धि एवं विकास की बात है, नेचर कैसा है डेवलपमेंट का, इसको लेकर के एक टेस्ट कंडक्ट हुआ है आपके टीचिंग ट्रेनिंग के टाइम पे। निम्नलिखित में से कौन सा छात्र इस परीक्षा के लिए तैयार नहीं था, यानी किसने सही जवाब नहीं दिया। सिंपल देखना है, तीन बच्चे हैं यहाँ पे। क्वेश्चन क्या है पहले ये पढ़ लो। Write any two points on the nature of development, यानी विकास की प्रकृति पे कोई भी दो बिंदु या दो पॉइंट लिखने हैं। तीन बच्चों ने लिखे और आपको पहचाने किसने गलत लिखा है। नॉट लिखा हुआ है ना, was not prepared for the exam, ठीक। तो अनीता एक बच्ची है, वो कहती है इट्स अ ब्रॉड डोमेन, यानी विकास एक क्या है, विस्तृत विस्तृत दायरा है। हाँ, ब्रॉड होता है विकास, जिसमें ग्रोथ एंड डेवलपमेंट आ जाएगा, लर्निंग, मैच्योरिटी, ये सब आ जाएगा। इट्स मल्टी डायरेक्शनल, बहुदिशीय है, यानी कई दिशाओं में होता है, फिजिकल, कॉग्निटिव, सोशल, इमोशनल। ये सही दे रही है अनीता जवाब, हमको गलत चाहिए। सीता क्या कह रही है, it consist of qualitative changes and quantitative changes, यानी गुणात्मक और मात्रात्मक दोनों तरह के चेंजेस विकास में आते हैं, ये बात भी सही है। सेकंड ये क्या कह रहे हैं, दूसरे पॉइंट में कह रही हैं it consist of structural changes and functional changes, यानी विकास की प्रक्रिया में संरचनात्मक और प्रकार्यात्मक परिवर्तन दोनों शामिल हैं। यानी डेवलपमेंट में क्वांटिटेटिव स्ट्रक्चर में चेंज, कि आपके शरीर के संरचना में परिवर्तन हो रहा है, बच्चा बड़ा हो रहा है, मोटा हो रहा है, पतला हो रहा है, ये स्ट्रक्चर है जिसको ग्रोथ भी कहते हैं, तो विकास का हिस्सा हो गई वो। फंक्शनल चेंजेस क्या है, बच्चा पहले से सुंदर लिखने लगा, पहले से बेहतर अपने इमोशंस को कंट्रोल करने लगा, पहले से बेहतर चीजों को जल्दी समझने लगा, ये फंक्शनल है, इसको आप माप नहीं सकते कि 250 ग्राम समझ बढ़ गई कल से आज तक। तो स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यानी क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव दोनों प्रकार के परिवर्तन विकास में आ जाते हैं, तो ये बात भी सही है। तो अनीता ने भी सही जवाब दिया है और सीता ने भी। अब बची है गीता, तो गीता को तो गलत जवाब देना ही पड़ेगा तभी आंसर मिल पाएगा हमें। फिर भी दोनों पॉइंट देख लेते हैं। It proceeds from specific to general, गलत जवाब दे दिया गीता ने, सीता ने, नाम क्या गीता, हाँ गीता को कहना था जनरल टू स्पेसिफिक जाता है, सामान्य से विशिष्ट की ओर जाता है विकास, विशिष्ट से सामान्य की ओर नहीं जाता, स्पेसिफिक टू जनरल नहीं जाता। पहले आप नॉर्मल हाथ चलाना सीखते हैं, बाद में लिखना सीखते हैं, यानी सामान्य क्रिया करता है पहले बच्चा, रोएगा भी तो पूरे शरीर से रोएगा, बाद में जाकर के वो प्रॉपर जो है आंसू पोंछ के दो उंगलियों से आंसू पोंछ लेगा। ये स्पेसिफिक एक्टिविटी है, विशिष्ट है, स्पेशल है, ठीक। तो अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे कि जब बच्चे को आप शुरुआत में कुछ देते हैं तो वो दोनों हाथों से पूरे हाथ से पकड़ता है, एक ग्लास भी छोटा सा या पेन भी, बाद में वो सिर्फ एक उंगली और अंगूठे की मदद से किसी पेन को पकड़ सकता है, ये स्पेसिफिक है। तो general to specific, gross to fine motor skill, proximo distal जाता है विकास, ठीक। ये इन्होंने उल्टा बता दिया स्पेसिफिक टू जनरल, ठीक। It's a life long process, ये पॉइंट सही था बट ये तो गलत हो गया। तो दोनों मतलब गीता को इस कॉन्सेप्ट में ठीक से क्लैरिटी नहीं है, गीता फंस गई, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप कमेंट्स में। यहाँ पे फंसने का मतलब क्या है यहाँ पे कि गीता ने गड़बड़ कर दी जवाब देने में, तो ओनली गीता इज रॉन्ग, और जो गलत है वही सही है क्योंकि पूछा ही गलत था। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपके दिमाग पे थोड़ा जोर डालते हैं, पता लगता है कि आपकी कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी कितनी है जब आप नए क्वेश्चंस करते हैं। तो देखिएगा क्वेश्चन नंबर 12, ये क्या कहता है भाई, which of the following is a major domain of development. निम्नलिखित में से कौन सा विकास का एक प्रमुख क्षेत्र है या प्रमुख प्रकार है? शारीरिक विकास यानी फिजिकल, कॉग्निटिव यानी संज्ञानात्मक, सामाजिक यानी सोशल डेवलपमेंट या भाषा। कौन सा मेजर डेवलपमेंट, मेजर डोमेन समझते हैं आप, तीन ही है मुख्य, पीसीएस के साथ ई भी आ जाता है, मुख्य तीन ही है। अगर आप एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग जाएंगे तो फिजिकल, कॉग्निटिव, सोशियो इमोशनल एक साथ आ जाता है। तो विकास के चार मुख्य प्रकार हैं, उसमें भी तीन ही मान के चलिए क्योंकि सोशियो इमोशनल आपका सामाजिक और सांवेगिक एक साथ आते हैं, ठीक। तो ये ब्रॉड डोमेन है, बाकी सब इनके अंदर आ जाएंगे। जैसे मॉरल डेवलपमेंट सोशल डेवलपमेंट के ही अंदर आ जाएगा, अलग से वो बड़ा प्रकार नहीं है। ये लैंग्वेज डेवलपमेंट कॉग्निशन के अंदर चला जाएगा, ठीक। कॉग्निटिव डेवलपमेंट के लिए भाषा का विकास दिमाग के विकास से संबंधित है, तो लैंग्वेज हुआ, thinking, reasoning, problem solving, decision making, जितने भी काम दिमाग से हो रहे हैं वो कॉग्निटिव डेवलपमेंट में आते हैं, ठीक। जो motor skills, gross motor, fine motor, वो फिजिकल डेवलपमेंट के अंदर आ जाएगा। तो मुख्य तो ये तीन ही प्रकार हैं, सोशियो इमोशनल लिख लेंगे यहाँ पे, ठीक, बाकी सब तो इन्हीं के अंदर आ जाएंगे। तो लैंग्वेज यहाँ पे मुख्य प्रकार में नहीं आएगा, भाषा जो है वो सब टाइप है एक तरह से, वो भी कॉग्निटिव डेवलपमेंट के अंदर आ जाता है, ठीक। और अगर आप देखेंगे कॉग्निटिव डेवलपमेंट यानी ब्रेन के आपके दो हिस्से हैं, लेफ्ट हेमिस्फेयर और राइट हेमिस्फेयर। जो लेफ्ट हेमिस्फेयर है वो लॉजिक से जुड़ा हुआ है, यानी लैंग्वेज, मैथमेटिक्स, साइंस, वो सब यहीं आएगा। जो राइट हेमिस्फेयर है वो क्रिएटिविटी से जुड़ा हुआ है, तो ये जो इतने भी क्रिएटिव काम है वो राइट में जाएंगे। तो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड तो सही है ब्रॉड डोमेन के लिए, यानी second option is the right answer. Fourth नहीं आएगा क्योंकि फोर्थ जो है वो कॉग्निटिव डेवलपमेंट के अंदर ही आ जाएगा, वो ब्रॉड डोमेन में नहीं आता।